नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन अपने मोबाइल में ओपन नहीं हो रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। जी हाँ गाइस, आप भी जानना चाहते हैं कि डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन अपने मोबाइल में नहीं चल रही है तो आप इस प्रॉब्लम को कैसे सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइस, आज के इस वीडियो को स्टार्ट से लेकर एंड तक पूरा देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अभी तक आपने हमारे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी। तो चलिए फ्रेंड्स, आज के वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो गाइस, सबसे पहले आपको प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करना है। प्ले स्टोर एप्लीकेशन को ओपन करने के बाद गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर प्ले स्टोर एप्लीकेशन ओपन हो चुकी है। और गाइस, यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको सर्च बार का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। यहाँ पर आपको सर्च करना है Domino's pizza. Domino's pizza search करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डोमिनोज पिज़्ज़ा यहाँ पर आपको देखने को मिल जाता है। और गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन को अपडेट करना है। तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ओपन की जगह पर अपडेट का ऑप्शन देखने को मिल जाएगा। तो गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन अपने मोबाइल में ओपन नहीं हो रही है। तो गई यहाँ पर आपको सबसे पहले आपको इस एप्लीकेशन को अपडेट करना है। अपडेट करने के बाद भी डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन अपने मोबाइल में ओपन नहीं हो रही है। तो गई यहाँ पर मैं आपको एक ऐसी ट्रिक बताऊंगा जिसके माध्यम से डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन अपने मोबाइल में ओपन होना स्टार्ट हो जाएगी। तो गई यहाँ पर आपको बैक आना है। बैक आने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करना है। अपने मोबाइल की सेटिंग को ओपन करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर अपने मोबाइल की सेटिंग ओपन हो चुकी है। और गई यहाँ पर आपको ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको मैनेज ऐप्स का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। मैनेज ऐप्स के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको कई सारे एप्लीकेशन देखने को मिल जाती है। यहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन पर क्लिक करना है। डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको ऐप इन्फो का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन अपने मोबाइल में ओपन नहीं हो रही है। तो गई जहाँ पर आपको क्या करना है, यहाँ पर आपको फोर्स स्टॉप का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। यहाँ पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको क्लियर डाटा का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, यहाँ पर आपको क्लिक करना है। क्लियर डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आपको क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करना है। क्लियर ऑल डाटा के ऑप्शन पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आपको ओके पर क्लिक करना है। ओके पर क्लिक करने के बाद गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन का ऑल डाटा क्लियर हो चुका है। तो गई जहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन का ऑल डाटा क्लियर होने के बाद गई यहाँ पर डोमिनोज पिज़्ज़ा एप्लीकेशन अपने मोबाइल में ओपन होना स्टार्ट हो जाएगी। तो गाइस यहाँ पर आप देख सकते हैं इस तरह से आप इस प्रॉब्लम को सॉल्व कर सकते हैं। तो गाइस कैसा लगा ये वीडियो आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पर सेट कर लीजिएगा, जिससे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहेगी।